So guys, हमारा नेक्स्ट interviewquestion है what is naive in Naive Bayes? ये एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है। Naive Bayes एक बहुत फेमस मशीन लर्निंग एल्गोरिदम है और uh, इसका जो वर्किंग है वो बेस थ्योरम जो होता है प्रोबेबिलिटी में उससे निकल के आता है। बट फिर लोग पूछते हैं कि इसके नाम के आगे फिर Naive क्यों लगा हुआ है। Naive वर्ड का मतलब होता है भोला, ठीक है। तो Naive Bayes को Naive Bayes क्यों बोला जाता है, ये हमें आंसर करना है। Let's answer this question. So Naive Bayes को Naive बोलने का जो सबसे बड़ा रीजन वो है, जो है वो ये है कि Naive Bayes is a supervised machine learning algorithm. मतलब आपके पास कुछ इस तरीके का डेटा होता है, लाइक अलग-अलग इनपुट कॉलम्स हैं और आपका एक आउटपुट कॉलम है, ठीक है। और आप मॉडल को ट्रेन करते हो और फिर नए एक्स के लिए आप वाई का प्रेडिक्शन करते हो, ठीक है। वाई आपका आउटपुट कॉलम है। Now Naive Bayes को Naive इसलिए बोला जाता है क्योंकि Naive Bayes का अजम्पशन ये है, इस एल्गोरिदम का अजम्पशन ये है कि x1, x2 और x3 ये जो तीन कॉलम्स हैं ये इंडिपेंडेंट हैं, इनका आपस में कोई लेना देना नहीं है। And because of this assumption Naive Bayes को Naive बोला जाता है, क्योंकि रियल वर्ल्ड में जो आपके पास डेटा सेट्स होंगे उनमें जो इनपुट कॉलम्स होंगे उनका आपस में कुछ ना कुछ रिलेशनशिप होता है, बट Naive Bayes ये नहीं मानना चाहता, ठीक है, वो नहीं मानना चाहता और उसके नहीं मानने की वजह से आ, कुछ केसेस में आ, हमारा रिजल्ट उतना बढ़िया नहीं आता जितना आ सकता है। बट अगेन Naive Bayes जिस तरीके से काम करता है उसकी वर्किंग के लिए it's absolutely important कि आप ये मानो कि उसके इनपुट कॉलम्स के बीच में कोई रिलेशनशिप नहीं है। और इसी नाइवनेस की वजह से, इसी भोलेपन की वजह से आ, इसका नाम Naive Bayes है, ठीक है। अगर आप इसका एक मैथमेटिकल प्रूफ देखना चाहते हो कि कैसे Naive Bayes इस पोजीशन पे पहुंचा कि उसने डिसाइड किया कि x1, x2 और x3 के बीच में या xn के बीच में कोई रिलेशनशिप नहीं है, तो वो मैं आपको दिखा सकता हूँ। मान लो हमारे पास ये डेटा है, ये हमारे पास डेटा है, दो इनपुट कॉलम्स हैं और एक आउटपुट कॉलम है। अब Naive Bayes कैसे काम करता है कि Naive Bayes आपका जो आउटपुट कॉलम है, मान लो उसमें दो पॉसिबिलिटीज हैं, दो क्लासेस हैं, एक है नो एक है येस। तो Naive Bayes क्या करता है, नो का प्रोबेबिलिटी निकालता है, येस का प्रोबेबिलिटी निकालता है, और जो भी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है वही मान लेता है, ठीक है। तो ये पूरा बेस थ्योरम पे बेस्ड है। तो होता क्या है इंटरनली कि आप पहले probability of yes given X निकालते हो और फिर probability of no given X निकालते हो। एक्स क्या है? X1 और x2 का कॉम्बिनेशन। एक्स को आप ऐसे लिख सकते हो x1 इंटरसेक्शन x2, जब x1 भी हुआ और x2 भी हुआ, ठीक है, ये एंड लगता है। अब इसको हम बेस थ्योरम से लिख सकते हैं ये, ठीक है, this is Bayes theorem, simple Bayes theorem है ये। अब हमें क्या करना है, ये दोनों प्रोबेबिलिटीज निकालनी है। जो भी ज्यादा है हम मान लेंगे, यस अगर ज्यादा होगा तो यस मान लेंगे, नो ज्यादा होगा तो नो मान लेंगे। अब सिंस दोनों में डिनोमिनेटर सेम है तो हम डिनोमिनेटर को हटा भी सकते हैं if we want, like this. So अब हमें बेसिकली क्या निकालना है, ये दो प्रोबेबिलिटीज कैलकुलेट करनी है। Let's focus on P Y given X is equal to P X given Y multiplied by P Y. अब यहाँ पर अगर आपको कंडीशनल प्रोबेबिलिटी पता होगी तो आपको पता होगा कि पी ए गिवन बी को आप लिख सकते हो as P A intersection B divided by P B, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं एक्स को ए मान लूं और बी को, या, सॉरी एक बार इसको भूल जाते हैं, अगर मैं वाई को ए मान लूं और एक्स को बी मान लूं तो मैं इस पूरी चीज को कैसे लिख सकता हूं, प्रोबेबिलिटी ऑफ, uh, इसको रीअरेंज कर रहा हूं मैं, so it would become probability of A intersection B is equal to probability of A given B multiplied by probability of B, ठीक है। तो मैं इस पूरी चीज को रिप्लेस करके लिख सकता हूं एज एक्स इंटरसेक्शन वाई, ठीक है। ये और ये इन दोनों इक्वेशन से निकला। सो अब मेरे पास है P Y given X is equal to P X intersection Y. अब एक्स खुद क्या है, एक्स खुद है x one intersection x two और फिर ये वाई आ गया, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, थोड़ी देर के लिए इसको ए मान रहा हूं और इन दोनों को बी मान रहा हूं, और मैं फिर से कंडीशनल प्रोबेबिलिटी लगाता हूं, तो ये पूरी चीज बन जाएगी probability of x one given x two.
intersection Y multiplied by probability of B. B क्या है? X2 intersection Y. अब यहाँ पे मैं फिर से अगर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी लगाऊं तो ये हो जाएगा probability of x1 given x2 intersection y multiplied by probability of x2 given y multiplied by probability of y. So basically ये चीज निकालने के लिए मुझे अब ये तीन चीजें निकालनी है, ये तीन प्रोबेबिलिटीज। अब गेस व्हाट, डेटा के हिसाब से आप प्रोबेबिलिटी ऑफ येस तो बहुत इजीली निकाल सकते हो, ये तो बहुत इजी है, ठीक है। ये भी एक्चुअली इजी ही है, ये भी इजी है। आपसे पूछा जा रहा है x2 होने का प्रोबेबिलिटी गिवन y, ये थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है x1 गिवन x2 और y दोनों हो। तो यहाँ पर ही Naive Bayes क्या करता है, एक अजम्पशन लेता है, वो बोलता है कि x1 x2 के ऊपर डिपेंड नहीं करता। तो आप इस वाली प्रोबेबिलिटी को सिंप्लीफाई करके ऐसे लिखते हो x1 गिवन y, इस वाले को एज इट इज लिखते हो x2 गिवन y और probability of y। So basically जो पूरा का पूरा फंडा हुआ वो यहाँ पे हुआ कि आपका इस टर्म को आपने सिंप्लीफाई करके ये बना दिया सो दैट इजीली आप कैलकुलेशन कर पाओ, ठीक है। अब यहाँ पर जो मेन चीज आई वो ये है कि x1 डिपेंड कर रहा था x2 और y दोनों के ऊपर, बट आपने कंडीशनल इंडिपेंडेंस मांगा, कंडीशनल इंडिपेंडेंस मांगा जो ये कहता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए अगर बी इंटरसेक्शन सी पे डिपेंड करता है तो आप अगर कंडीशनल इंडिपेंडेंस मान लो कि ए बी पे डिपेंड नहीं करता तो वो हो जाएगा P A given C, B ignore हो जाएगा, वही यहाँ पे हुआ, ठीक है। तो ये जो अजम्पशन है कि x1 x2 पे डिपेंड नहीं करता, x1 x2 पे डिपेंड नहीं करता, यानी कि एक इनपुट कॉलम दूसरे इनपुट कॉलम पे डिपेंड नहीं करता, इसी अजम्पशन की वजह से हम Naive Bayes को नाइव बोलते हैं। अदरवाइज ये बेस थ्योरम है प्रोबेबिलिटी का, इसमें बस एक अजम्पशन ऐड हुआ एंड दैट इज वाई इसको Naive Bayes बोला जाता है। आई होप ये क्लियर हो गया।